namaskar doston, aaj ka is video par hum aap sabhi ka hum swagat karte hain और आज का इस video पर हम बात करने वाले हैं Videocon TV पर output transistor overheat Hona और बार-बार शॉर्ट हो जाना।
तो इस प्रॉब्लम को आप भी अगर सॉल्व करना चाहते हैं और आप भी परेशान हैं इस प्रॉब्लम से, तो ये video आप सबों के लिए है। इस video के माध्यम से आप जितने भी Videocon का टीवी है, ये प्रॉब्लम को आप चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं। तो इस video को आप सब शुरू से last तक बने रहे। इस video के माध्यम से आप सबों को हम दिखाने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं। हाँ तो दोस्तों, आप सब जैसे देख पा रहे हैं, हमने टीवी को पहले से ही खोल के रखा है और इस इसका जो प्रॉब्लम है output transistor overheat होने का, वो एक्चुअली जो होता है, ये जो ट्रांजिस्टर होते हैं, ये नया जो मार्केट से हम लाते हैं, इस ट्रांजिस्टर का कोई गारंटी नहीं रहता है दोस्तों। जो कि ये जो ट्रांजिस्टर हमें मार्केट से मिलता है ये तीस चालीस रुपये में, इसका कोई गारंटी नहीं, ये टीवी चलते चलते बंद हो सकता है। तो आप इसकी जगह आप ये चौबीस निन्यानवे का ओरिजिनल ट्रांजिस्टर जो किसी भी पीसीबी से आप खोल के लगा सकते हैं, अगर ये ट्रांजिस्टर आप अगर इस्तेमाल करते हैं तो आपका टीवी जो है बार-बार output transistor heat हो जा रहा था और शॉर्ट हो जा रहा था, इस प्रॉब्लम से आप सॉल्व पा सकते हैं, वो भी आसानी तरीक़े से। तो हमने ये छोटे ट्रांजिस्टर की जगह जो हमने ये सर्किट से हम तीन वायर निकाले हैं, इसे हम बड़ा ट्रांजिस्टर को हम इस तरीके से हम लगाएंगे और लगाने के बाद ये तीनों तारों को जो हम निकाले हैं सर्किट से, इसे हम सर्किट के हिसाब से हम इसे जोड़ेंगे और जोड़ने के बाद हम आप सबों को हम दिखाने वाले हैं कि ये जो टीवी मेरा शॉर्ट हो जा रहा था, अब ये पूरी तरह से क्लियर चलेगा और कोई दिक्कत हमें देखने को नहीं मिल सकता है, क्योंकि ये जो ट्रांजिस्टर हम पीसीबी से खोल के रखें ये एकदम ओरिजिनल ट्रांजिस्टर है दोस्तों। ये ओरिजिनल ट्रांजिस्टर अगर इस्तेमाल आप करते हैं तो कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगा, ये पूरा फुल गारंटी है दोस्तों। तो अगर आप सबों को ये video मेरा अच्छा लगता है तो रेड कलर का आई बटन दिखता होगा, इसे आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में नोटिफिकेशन ऑन कर लें, क्योंकि ऐसे ही रिलेटेड video आप सबों के लिए हम रोज़ लाते रहेंगे। और इस video पर हम और एक चीज़ बात करने वाले हैं, अगर आपका ट्रांजिस्टर बार बार शॉर्ट हो जाता है तो उस रीजन में जो है एच टी का भी फॉल्ट हो सकता है। अगर एच टी आपका सही है और फिर भी ट्रांजिस्टर आपका कट जा रहा है बार बार दस मिनट या पाँच मिनट चलने के बाद, तो उस रीजन पर आप ओरिजिनल ट्रांजिस्टर एक बार इस्तेमाल करके आप देख सकते हैं, क्योंकि ओरिजिनल ट्रांजिस्टर का जो क्षमता रहता है वो एक्चुअली और जो मार्केट से मिलता है वो ट्रांजिस्टर से कई गुना ज़्यादा रहता है। तो इस रीजन पे हमें ओरिजिनल ट्रांजिस्टर ही इस्तेमाल अक्सर करना चाहिए, क्योंकि ओरिजिनल ट्रांजिस्टर हमें बार-बार शॉर्ट देखने को नहीं मिल सकता है। हमने ये बारीकी बारीकी से ये तीनों वायर को हमने सोल्ड कर लेना है इस तरीके से, जो कि हम कर चुके हैं। ये दो वायर को हमने सोल्ड कर चुके हैं। अब ये तीसरा वायर को भी हम सोल्ड करके इस टीवी पर हम लाइन दे करके देखने वाले हैं। हमने ट्रांजिस्टर को तो सेट कर चुके हैं दोस्तों। अब इस पीसीबी पर हम लाइन कनेक्ट करके देख लेते हैं। ये जो मेरा पीसीबी हमने रेडी किया ट्रांजिस्टर लगा के, अब ये पूरी तरह से वर्क करता है या नहीं, तो एक बार हमें लाइन पर लगा के चेक कर लेना चाहिए इसे। और इसका अगर स्क्रू ढीला रखते हैं तो आपका ट्रांजिस्टर उड़ सकता है, इसीलिए आप अच्छी तरीके से स्क्रू को टाइट कर लेंगे। और इसे फिट करने के बाद हम लाइन दे करके देखते हैं दोस्तों, ये टीवी मेरा अब पूरी तरह से क्लियर हुआ है या नहीं। हमने टीवी पर तो लाइन दे चुके हैं दोस्तों, ये आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये लाइट आ चुका है। अब इसे हम डीटीएच से कनेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि डीटीएच से कनेक्ट करने के बाद ही हमें पता चलेगा ये टीवी मेरा चलता है या नहीं। तो हमने डीटीएच को भी कनेक्ट कर चुके हैं। अब ये स्क्रीन पर मेरा डीवीबी लिखा हुआ आ गया है। अब ये, ये स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये टीवी मेरा पूरी तरह से वर्क कर रहा है। ये टीवी तो मेरा पूरी तरह से ठीक चल रहा है दोस्तों। तो इसी तरह से वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन ऑन कर लेना, क्योंकि ऐसे ही रिलेटेड वीडियो आप सबों के बीच हम रोज़ लाते रहेंगे। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट video में।